नमस्कार दर्शकों जैस्री कृष्णा स्वागत है आपका हमारे चैनल वी यार एस्ट्रोलोजी में दर्शकों नया साल दोहजार चोईस आने वाला है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुम्ब राशिवालों के लिए नोकरी के योग कब बनेंगे प्राइवेट नोकरी हो चाहे गौर्णमेंट सेक्टर हो आपको सफलता कब मिलेगी आपके लिए अच्छे योग कब बनने जा रहे हैं इसकी विस्तार से चर्चा करेंगे दर्शकों आपको वैसे सुब समय की जानकारी देंगे जहां पर आपको मेनद करने से अच्छा लाप मिलेगा तो आप ये वीडियो पुरा वश्ये देखिए दर्शकों आपके लिए जानकारी जरूर लाप्रद सिद्ध होगी सबसे पहले देख लेते हैं कि 2024 में आपके लिए ग्रहों की स्तिक इस प्रकार की बनी हुई है तो देखिए दर्शकों आपके लगनेश शनी देव बनते हैं वो आपकी रासी कुम्ब में ही गोचर करेंगे 2024 में ये बहुत अच्छी स्तिती है क्यूंकि आपके लगनेश आपकी रासी में रहेंगी सो तो शश राजयोग का निर्मान होगा आपके लिए अच्छा राजयोग शनी देव बना रहे हैं वहीं दर्शकों गुरुदेव ब्रहस्पती की बात करें तो वो आपकी रासी से तृतीय बाव में रहेंगे मेस रासी में तीस अप्रेल तक उनका गोचर मेस में रहेगा इसके बाद वो रासी परिवर्तन करके आपके चतुर्थ भाव में चले जाएंगे वृष्यव रासी में दर्शकों बात करें राहु केतु की तो राहु आपकी रासी से दितिय भाव में रहेंगे और केतु का प्रभाव अश्टम भाव में रहेगा सुर्य मंगल का प्रभाव देखे दर्शकों वर्ष की सुरुवात में आपके लिए आई भाव में रहेगा और बुद्ध और शुक्र का प्रभाव आपकी रासी से दसम भाव में रहेगा तो ये शबीग रहा आपको किस प्रकार से प्रभावी करेंगे आपके लिए क्या फल देंगे इसकी बात करते हैं देखिए दर्शकुन जो लोग प्राइवेट सेक्टर में हैं कोई अच्छी नोकरी का लिए प्रैत्म कर रहे हैं तो देखिए जो बेरोजगार हैं उनके लिए जन्वरी का महिना बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है प्राइवेट सेक्टर के लिए अच्छा समय है यहाँ पे आपको बड़ी ओपोर्शनिटी कोई मिल सकती है कोई अच्छी जोब मिल सकती है अगर आप जोब चेर्ज़ करने की सोच रहे हैं तो जन्वरी का महिना अच्छा आपके लिए दिखाई दे रहा है यहाँ पर अच्छे लाब आपको मिल सकते हैं कोई नई नोकरी मिल सकती है ऐसी संभावनाई बनी हुई है क्योंकि आपके दसंभाव में लक्समिन आरायन योग बना हुआ है बुद्ध शुक्र का इस कारण आपको बहुत अच्छी जोब मिलती दिखाई दे रही है वहीं दर्शकों आपके लिए देखिए फरवरी का महिना भी बहुत अच्छा बना हुआ है क्योंकि देखिए फरवरी में मंगल उच्छ रासी के हो जाएंगे तो जो लोग विदेश जाने के लिए प्रेत नसील है विदेश में जाकर जोब करना चाहते हैं तो फरवरी में उनको प्रयास करना चाहिए अच्छी जोब विदेश में कर सकते हैं कोई MNC company में वगेरे में आप प्रेतन सील हैं तो फरवरी का महिना अच्छा है आपके लिए कोई बड़ी opportunity फरवरी में आपको मिल सकती है आपको मैनत करनी चाहिए इसके बाद दर्शकों देखिए आपके लिए सुर्य अप्रेल के महिने में बहुत अच्छे रहेंगे परन्तु उससे पहले मार्च में शुक्रा आपकी रासे में गोचर करेंगे देखिए शुक्रा आपके लिए भाग्य भाव के मालिक बनते हैं जब भाइयेस का आपकी रासी पर गोचर होगा तो मार्च का महीना बहुत शांदार रहेगा जो लोग गोवर्मेंट छेतर के लिए प्रयास कर रहे हैं गोवर्मेंट नोकरी के लिए काफी मैनत करने हैं परन्तु सफलता नहीं मिल रही है तो फरवरी का महीना बहुत अच्छ के रहेंगे मार्च में बात करें तो शुक्र का प्रभाव आपकी रासी पर रहेगा और अप्रेल में बात करें दर्शकों तो सुर्य उच्छी के रहेंगे इस प्रकार से फरवरी मार्च और अप्रेल तीनों महीने आपके लिए काफी ज़्यादा प्रभावी हैं यहाँ पर गूरू का प्रभाव व्रिशब रासी में सुरू हो जाएगा एक मई से तो उन गूरू आपके लिए और ज़्यादा प्रभावी हो जाएगी क्योंकि गूरू की दृष्टी सब्तम दृष्टी आपके दसंभाव उपर रहेगी कारी छितर में बड़ी उपलब्दी आपको मिलेगी मई के बाद में आपको कोई प्राइवेट सेक्टर में कोई बड़ी सफलता मिल सकती है गोवर्मेंट में जाना चाहते हैं तो गूरू का साथ मिलेगा तो मई के बाद भी इस्तितिया बहुत अच्छी है इस्तियार के लिए ऐसी बन रही है कि सुरू के जो तीन महेने बताये हैं हमने फरवरी, मार्च और अपरेल इन में संभावनाएं जाता है और मई के बाद भी संभावनाएं आपके लिए बनी हुई है इसको नकारा नहीं जा सकता इसके बाद अपरेल के बाद में देखा जाए तो दर्शकों आपके लिए एक महेना सितंबर का बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि यहाँ पर बुद्ध उच्छ रासिक रहेंगे सितंबर में जो कि आपके लिए अच्छी ओपर्चुनिटी दिला सकते हैं जोग में कोई न कोई बड़ा मान सम्मान भी आपको मिल सकता है कोई अवोर्ड वगेरे भी मिल सकता है सितंबर के महेने में तो इन महेनों का ध्यान रखी कुल मिलागर पूरा साल ही अच्छा है कार्य शेतर के लिए परन्तु ये चार महीने बहुत ज़्यादा प्रभावी रहेंगे इसमें क्रमश है, फरवरी, मार्च, अप्रेल और सितंबर इन चार महीनों में अगर आपकी कोई एक्जाम है तो आपको निश्चित तोर पर शफलता मिलेगी प्राइवेट सेक्टर में हैं, तो आपको अच्छी ओपर्चुनिटी मिलेगी विदेश जाने के योग बनेगी, विदेश में जाकर कोई अच्छी जोब कर सकते हैं तो पूरी संभावनाय आपके लिए बने हुई है कुमबरासी वालों को बस मैनत करने से पीछे नहीं हटना चाहिए आप लोग वैसे भी मैनती होते हो, परन्तु कई बार थोड़े आलसी भी हो जाते हो तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखिए, आलश्य को अपने उपर हावी मत होने दीजिए अब दर्शकों में आपको कुछ उपाई बताना चाहूंगा, जहां पर आपके लिए योग और भी ज़्यादा कारगर सिद्ध होंगे सबसे पहले तो लगने शनी देव को बली करिए, आप एक तो शनी देव का मंतर का जाप करिए शनी मंदर जाईए हर शनी वार को सरसो के तेल का दिपक जलाईए, वहाँ पर थोड़े से काले तील मिलाकर वहीं आपके देखिए भगेस बनते होंगे शुक्र देव, तो माता गोरी की अरादना करनी चाहिए आपको शुक्रवार के दिन माताजी के मंदर में जाकर लाल पुष्प जरूर उन्हें अरपित करने चाहिए, इससे आपका भाग्य का सपोर्ट आपको मिलता रहेगा ये दो उपाई अवश्य करिए निश्चित तोर पर आपको लाब होगा, सुर्य भगवान की अरादना करिए, सुर्य भगवान को अर्ग दीजिए, इससे गोर्मेंट सेक्टर वालों को अच्छे सबलता मिल पाएगी तो ये उपाई अवश्य करिए दर्शकों, इसके अलावा दर्शकों अगर आप हमसे व्यक्तिकत तोर पर परामर्श लेना चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो हमारे नमबरों पर संपर्क कर सकते हैं, अपने अपोइंटमेंट बुक करवा कर अपनी कु रप्या वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल से पहली बार जोड़े हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जैस्री कृष्णा